invention इंसान का वो बुल है जिस वज़े से आज वो इतना evolve कर पाये हैं अगर आज इंसान ने inventions ना किये होते तो आज भी हम लोग वैसे ही जी रहे होते जैसे early man जीया करते थे वही कर्चे मास खा रहे होते वैसे ही गुफाओं में रह रहे होते वैसे ही जानवरे के खाल पहन रहे होते लेकिन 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 ऐसा नहीं हुआ क्योंकि हमने आविशकार किया और अपनी जीवन को सरल बनाते गए तो ऐसे ही अंगिनियत आविश्कारों के बीच हुए एक और आविश्कार में आपका स्वागत है आप देख रहे हमारा शो इन्वेंशन्स जिसने बदली दुनिया का एपिसोड फॉर्थ दोस्तो ट्रैवल करने के लिए मेंली तीन तरीके होते हैं हवा में एरोपलेन के माद्यों से जमीन में गाड़ियां और पानी में शिप्स इन तीनों तरीकों में से जो सबसे सस्ता और बेश्ट माना जाता है वो होता है पानी का रास्ता दोस्तों ये बात है आज से करीब 8 लाग साल पहले की उस वक्त कोई भी भाषा नहीं हुआ करती थी जिस वज़े से लोग आपस में बातचित नहीं कर सकते थे और साइंटिस्ट उस समय के लोगों को होमो इरेक्टस करते थे पर इनसान evolve कर रहे थे माना जाता है होमो इरेक्टस evolve कर रहे थे और अफरीका से धीरे धीरे धर्ती की अलग-अलग हिस्सों में migrate करते जा रहे थे होमो इरेक्टर्स पैदा हुए अफ्रिका में पर वहां से माइगरेट की इंडोनेशिया जो की बहुत बड़ी-बड़ी समुद्रों को पार करके आता था और ये ही वो कारण था जब डिस्कवरी हुई लॉग राफ्ट की यानि लकडी से बने बेडे की ये जानने के बाद की होमो इरेक्टर्स जो की अफ्रिका में पनपे थे माइगरेट की इंडोनेशिया तक और बीज में बहुत सारी समुद्र आती हैं जिसको पार करने का एक ही उपाय समुद्री रास्ता ये जानने के बाद कि उस समय किस तरह के resources थे scientist ने उस raft को दोबार से बनाया उसे reconstruct किया और समझा कि किस तरह से उन लोगों ने समुत्र को पार करा होगा scientist ऐसा मानते हैं कि homo erectus ने बड़े बड़े बास लगवाय थे अपने पूरे area में region में और उससे ही अपनी raft वो लोग बनाये थे wooden log raft के invention के बाद अब जैसे जैसे इंसान और भी ज्यादा evolve करते जा रहे थे उनके दिमाग में नए नए और ज्यादा बहतर बहतर ideas आते जा रहे थे ऐसा ही एक idea था भाला spear का जानने के लिए देखिए अगला episode क्योंकि अगले episode में कुछ खास है subscribe कर लिजे ताकि आपको notification आए सबसे quick like and share करना ना बोले देखने के लिए शुक्रिया